चलो गाइस, फिर देखो वहां पे डेफिनेशन दी है रिलेटेड पर्सन की, वो रिलेटेड पर्सन की डेफिनेशन एक बार गो थ्रू करना, इट इज सेम सेम जो हमने कस्टम्स में देखी वैल्यूएशन चैप्टर में, सेम। ओके, तो जैसा कि मैं अभी भी बोल रहा हूं आपको, पहले आपको कस्टम्स देखना है, है ना, कस्टम्स के बाद GST देखो और फिर डायरेक्ट इंटरनेशनल टैक्स। तो ये डेफिनेशन आप वही है, उसको रीड कर लो एक बार, सिंपल है। ओके, चलो देन एक सर्कुलर है, देखो सर्कुलर नंबर 76/50/2018, ये क्या बोलता है देखो, TCS under Income Tax Act 1961 not includable in taxable value for the purpose of GST. तो अभी हमने थोड़ी देर पहले देख के आए कि GST में सभी, जब आप Value of Supply VALUATION करते हो, वैल्यू निकालते हो जिसके ऊपर आपको GST लगाना है, तो आप लोगों को पूरे टैक्सेस को इंक्लूड करना है, टैक्सेस को इंक्लूड करना है, एक्सेप्ट सीजीएसटी, एसजीएसटी या यूटीजीएसटी, ये टैक्सेस को छोड़ के बाकी जो भी टैक्सेस है वो सब आपको इंक्लूड करना है। सेक्शन 15 में अभी देखा हम लोगों ने। लेकिन ये जो टीसीएस है, tax collected at source, this is interim levy, interim levy, this is not tax, this is interim levy and hence ये टीसीएस को इंक्लूड नहीं करना। फॉर एग्जांपल देखो, आपने कार खरीदी, कार कौन सी कार खरीदी, क्रेटा, मालूम है आपको बहुत चल रही है क्रेटा का, है ना, तो क्रेटा आपने खरीदी, लेट्स से क्रेटा कितने की है, 16 लाख रुपीस की है वैल्यू। अब ये क्रेटा पे आपको लग के आया TCS, let's say at the rate of 1%, मतलब 16,000 रुपए का टीसीएस लग के आया। तो आपकी टोटल वैल्यू कितनी होगी, 16,16,000 टोटल वैल्यू। तो सवाल ये उठा कि GST अब 16,16,000 पे लगेगा? The answer is no. GST कितने पे लगेगा, 16 लाख। ये जो टीसीएस की वैल्यू है, this is not relevant for the calculation of GST. इसके लिए, ये GST के लिए आप इसको कंसीडर नहीं करेंगे। तो वही वहां पे बोला है, देखो CBIC circular this has clarified that for the purpose of determination of value of supply under GST, tax collected at source TCS under the provision of Income Tax Act 1961 would not be includable as it is an interim levy and not having character of tax. तो ये टैक्स नहीं, it is not having a character of tax and hence it should not be included in value of supply. TCS include नहीं करना, ये ध्यान में रखेंगे आप, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। ओके, और सेम नीचे एक पॉइंट है, Kerala food cess, Kerala food cess, explain the provision relating to valuation of supply in the cases where Kerala food cess is applicable. तो एक सेस लगाया था केरला में जिसका नाम था केरला फूड सेस।
सॉरी फूड नहीं, sorry flood cess, oh my goodness, <laughs> Kerala flood cess. तो देखो क्या बोलते हैं, value of supply in case where the Kerala flood cess is applicable. तो वहां पे फ्लड आया था तो इसलिए केरला में रेवेन्यू कलेक्ट करने के लिए एक नया सेस लगाया था, केरला फ्लड सेस। तो ये केरला फ्लड सेस को भी जब GST लगाएंगे उसको इंक्लूड नहीं करना, राइट, नहीं करना है। तो देखो वहां पे लिखा है the value of supply of goods और सर्विसेज और both on which Kerala flood cess is levied under clause 14 of Kerala Finance Bill 2019 shall be deemed to have been value determined under section 15 but shall not include the said cess. तो जो वैल्यू रहेगी, मतलब आ, मान के चलो वैल्यू है कोई 1 लाख रुपए, इसके ऊपर केरला फ्लड सेस लगेगा, Kerala flood cess let's say at the rate of 10%, example है 10,000 रुपीज का। तो यही वैल्यू आपको GST के लिए भी कंसीडर करना है, जो वैल्यू पे केरला फ्लड सेस लगा, जिस वैल्यू पे केरला फ्लड सेस लगा वही वैल्यू आपको GST के लिए कंसीडर करना है। मतलब ये 10,000 के ऊपर कोई GST नहीं आएगा। So value would be this one. Okay, same TCS और केरला फ्लड सेस, ये दोनों बात आप ध्यान में, केरला फ्लड सेस। देन एक सर्कुलर नंबर 102 बाय 21 बाय 2019 ऑफ GST, जिसमें क्या बोला देखो, clarification regarding applicability of GST on additional और पीनल इंटरेस्ट। तो इसको मैं पहले आपको पूरा समझा देता हूं ये क्या लिखा है यहां पे, फिर अपन उसको पढ़ेंगे। ओके, देखो कि क्या मैटर है। तो this is this talks about EMI, equated monthly instalment. EMI आपको समझता होगा, जैसे आपने कोई लोन लिया, बैंक से लोन लिया, तो क्या होता है, बैंक मान के चलो आपने 50 लाख का लोन लिया और आपकी ईएमआई है, ईएमआई मतलब हर मंथ आपको पे करना पड़ता है, लेट्स से 40,000 रुपीज, 40,000 रुपीज हर महीने में पे करना है आपको, और उसकी डेट है fifth of the next month, मतलब जनवरी का ईएमआई आपको 5 फरवरी तक पे करना है, फरवरी का ईएमआई आपको फिफ्थ ऑफ मार्च तक पे करना है, सो ऑन। 40,000 रुपए हर महीने आपको पे करते जाना। अगर आप फिफ्थ के बाद पे करते हो, है ना, फिफ्थ के बाद पे करते हो तो आपको पीनल इंटरेस्ट देना पड़ता है। ऑफकोर्स बैंक आपके ऊपर इंटरेस्ट चार्ज करेगी, पीनल इंटरेस्ट। नॉर्मल इंटरेस्ट तो ईएमआई में है, बट चूंकि आप वो ड्यू डेट से बाद में भर रहे हो ईएमआई, तो आपको पीनल इंटरेस्ट भी बैंक चार्ज करेगी। तो सवाल ये था गाइस, क्या वो पीनल इंटरेस्ट पे GST लगेगा, क्या वो पीनल इंटरेस्ट पे GST लगेगा? तो यहां पे दो तीन कंफ्यूजन हुए थे। तो पहला पॉइंट तो ये था कि हम लोगों ने सेक्शन 15 में देखा कि अगर कोई इंटरेस्ट है, पेनल्टी है, सेक्शन 15 देखा, अब भी देखा हमने इसके पहले लेक्चर में, तो वो सब आपके वैल्यूएशन पर्पस के लिए इंक्लूड किया जाएगा, है ना? देखो 15, सेक्शन 15।
फोर फिफ्टीन टू डी में, फिफ्टीन टू डी में देखा हम लोगों ने, interest, late fee, penalty for delayed payment of any consideration shall be included, है ना, ये सब देखा हमने। नाउ ये एक पॉइंट हो गया, मतलब ये वैल्यूएशन में इंक्लूड होगा। फिर हम लोग एग्जेम्पशन में एक पॉइंट देख के आए एंट्री नंबर 27 में, एग्जेम्पशन चैप्टर में एंट्री नंबर 27 में हमने देखा कि बैंक जो भी interest services given by bank for any interest, discount, ये सब जो चीजें रहती है वो एंट्री नंबर 27 में एग्जेम्प्ट है। तो ये सब चीजें मेस्ड हो गया, राइट। और एक पॉइंट अगर आपको याद होगा तो स्केड्यूल 2 में भी हमने देखा था ऑब्लिगेशन टू रिफ्रेन, अगर आप इसके लिए कोई इंटरेस्ट पेनल्टी पे कर रहे हो तो वो भी स्केड्यूल 2 में देख के आओ, तो उसको वो इंटरेस्ट भी आपको वैल्यूएशन में ऐड करना था, मतलब उसको सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाएगा ऐसा बोला था, राइट। तो ये तीन चीजों की वजह से बड़ा मेस हो रहा था। कभी ये बोल रहे थे एग्जेम्प्ट है, कभी ये बोल रहे थे पीनल इंटरेस्ट को वैल्यूएशन में ऐड करो, तो ये समझ में नहीं आ रहा था कि एग्जैक्ट क्या करें। तो इसलिए उन्होंने एक क्लैरिफिकेशन लाया और वो क्लैरिफिकेशन में क्या बोला आप समझते हैं, राइट। तो पहले तो ईएमआई की डेफिनेशन देख लो, वहां पे दिया है, और फिर क्या इशू था वो देखिएगा। An EMI is a fixed amount paid by the borrower, borrower मतलब जैसा आपने बोरो किया, to the lender at a specified date of every calendar month, मतलब जैसे मैंने बोला फिफ्थ तारीख को आपको पे करना। EMI are used to pay, pay off the both interest and principal every month, so that over a specified period the loan is paid off along with the interest. In case where the EMI is not paid at a scheduled time, there is a levy of additional or penal interest on account of delay of payment of EMI. तो EMI पे करने में डिले हो गया तो आपको पीनल इंटरेस्ट लगाया जाता, राइट। अब देखो क्या इशू आया था, whether the GST on additional or penal interest on overdue loan would be exempt from GST under serial number 27 of notification 12/17, मतलब ये exemption chapter की बात कर रही, serial number 27 में दिया, और such a penal interest would be treated as consideration for liquidated damages amounting to separate taxable of the service covered by entry 5E of schedule 2। देखो schedule 2 में जाके, that is agreeing to obligation to refrain from the act or tolerate an act or a situation or to do an act। मतलब क्या हमने सहन करने के लिए ये सब जो हमारे ऊपर इंटरेस्ट पेनल्टी लगाई गई, ये इंटरेस्ट पेनल्टी 5E बोलता है, शेड्यूल 2 का 5E बोलता है कि ये सप्लाई ऑफ सर्विस है और उसके ऊपर GST लगेगा, तो क्या हमें यहाँ पे GST पे करना पड़ेगा या फिर ये एग्जेम्पशन के अंदर हम उसको एग्जेम्प्ट करवा सकते हैं। तो इसके लिए एग्जाम्पल दो दिए मैंने, दो केसेस, ये दो केसेस से आपके समझ में आएगा कि whether this penal interest would be taxable or not. ये क्लैरिफिकेशन में क्या बताया वो अपन समझते हैं। तो इश्यू समझ में आ गया आपको, क्या ये ईएमआई के ऊपर का पीनल इंटरेस्ट जो लेट ईएमआई आपने पे किया, whether it is taxable और नॉट, मतलब इसके ऊपर GST लगेगा या नहीं लगेगा। तो देखो पहला केस में क्या बोला है, मैं पहले क्या बोला है वो पूरा बता देता हूं क्योंकि लंबा केस है, मैं पहले बता देता हूं। देखो आप एग्जाम्पल वहां का ही लेता हूं मैं, कोई शॉप में गए, मोबाइल परचेसर, मोबाइल है लेट से आ, वही का एग्जाम्पल फोर्टी थाउजेंड रुपीज का मोबाइल, ओके। अब वो शॉपकीपर, सिटी कलेक्शन नाम है उसका, और वो शॉपकीपर ने ही आपको बोला देखो चालीस हजार का मोबाइल है, आपके पास इतना पैसा नहीं है, तो आप क्या करो, आप क्या करो कि इसको ईएमआई में हमको दो, ईएमआई में। वो शॉपकीपर ही बोल रहा है, मतलब वही लोन दे रहा है खुद, शॉपकीपर ही लोन दिया। अब आपने कोई ईएमआई में गड़बड़ कर दिया, मतलब टाइम पे नहीं भरा, तो शॉपकीपर ने आपके ऊपर पीनल इंटरेस्ट लगा दिया। अच्छा, उसने क्या किया कि वो पीनल इंटरेस्ट मान के चलो ये मोबाइल है, मोबाइल है आपका फोर्टी थाउजेंड का, और आपका एक तो नॉर्मल इंटरेस्ट लगाओ, है ना, normal interest plus penal interest जो आपने लेट भरा ईएमआई, तो ये फोर्टी थाउजेंड का उसने अलग से बिल बनाया, इनवॉइस बनाया, और ये नॉर्मल और पीनल इंटरेस्ट का उसने अलग से इनवॉइस बनाया, दोनों का बिल अलग अलग बनाया, राइट, समझ में आके। तो नॉर्मल इंटरेस्ट लेट से फोर थाउजेंड का और penal interest, penal interest let से नॉर्मल इंटरेस्ट चार हजार रुपए का लिया और पीनल इंटरेस्ट दो हजार, ऐसे सिक्स थाउजेंड का एक अलग बिल बनाया और फोर्टी थाउजेंड का मोबाइल का अलग बिल बनाया वैल्यू। लेकिन ये लोन कौन प्रोवाइड कर रहा है, ये मोबाइल वाला, मतलब सिटी कलेक्शन वाला शॉप है हमारे पास, सिटी कलेक्शन, ये खुद ही बोल रहा है कि मैं आपको ईएमआई की फैसिलिटी देता हूं। तो सवाल ये उठा, whether this six thousand is liable for GST, मतलब टोटल वैल्यू अब आप फोर्टी सिक्स थाउजेंड मानेंगे GST के लिए और ये आप चालीस हजार मानेंगे, ये सवाल। तो उसका आंसर उन्होंने दिया, क्लैरिफिकेशन दिया कि आपको, आपके लिए मतलब GST पर्पस के लिए ये वैल्यू रहेगी फोर्टी सिक्स थाउजेंड। ये वैल्यू कितनी रहेगी, फोर्टी सिक्स थाउजेंड। कहने का मतलब ये कि आप उसका अलग अलग बिल बनाओ, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आपने इंटरेस्ट का अलग बिल बनाया, मोबाइल का अलग बिल बनाया, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इन दोनों को क्लब किया जाएगा और आपका वैल्यू GST पर्पस के लिए फोर्टी सिक्स थाउजेंड माना जाएगा। अरे समझ में आया आपको, समझ में आया? ओके। अब देखो वहां पे क्या लिखा है, X sells a mobile phone to Y, the cost of mobile phone is forty thousand. Cost कितनी है, forty thousand. However, X gives Y an option to pay an installment of rupees eleven thousand every month before the tenth of following month, right? तो ग्यारह तारीख, दस तारीख के पहले आपको ईएमआई पे करना है पूरा।
और इसके लिए आपको चार इंस्टॉलमेंट दिए उसने, फोर इंस्टॉलमेंट 11,000 के, मतलब 44,000 आपको पे करना। ओके, देन देखो क्या बोला, further as per the contract if there is any delay in the payment by Y beyond the scheduled date, then Y would liable to pay the additional interest of 500 per month for the delay. तो अगर डिले हो गया तो इसको इंटरेस्ट, पीनल इंटरेस्ट पे करना है 500 per month, right. In some instances X is charging Y 40,000 for mobile and separately issuing the other invoice for providing the services of extending loan to the Y and the consideration for which the interest of 2.5% and additional penal interest of 500 per month for delay in such a payment. मतलब क्या कि उसने ये 40,000 का अलग बिल बनाया और 2.5% जो नॉर्मल इंटरेस्ट है प्लस जो पीनल इंटरेस्ट है 500 पर मंथ का, उसका अलग बिल बनाया। तो इससे कोई हमें फर्क नहीं पड़ता। वहां पे लिखा है as per provision of 15(2D, जो हमने अभी देखा, the amount of penal interest is to be included in value of supply. The transaction between X and Y of the taxable goods, that is mobile phone, accordingly the penal interest would be taxable as it is included in value of mobile irrespective of manner of invoicing. आप manner of invoicing को irrespective कैसे भी करने दो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आपको उसके ऊपर GST भरना पड़ेगा। अरे समझ में आया? चल एक बार केस गो थ्रू करो फटाफट, मैं रुक रहा हूं। एक्स शॉपकीपर है, मतलब हमारा सिटी कलेक्शन, और वाई बायर। तो एक्स ने वाई को ऑप्शन दिया कि 40,000 का मोबाइल फोन है, लेकिन आप 11,000 एवरी मंथ पे करो, तो 4,000 का नॉर्मल इंटरेस्ट हो गया, और अगर आप डिले करेंगे तो 500 पर मंथ हम लेंगे। तो अब ये एक्स्ट्रा अमाउंट जो लिया 4,000 प्लस ये 500 पर मंथ, इसके ऊपर GST देना पड़ा। ऑन द अदर हैंड अब क्या हुआ कि ये सिटी कलेक्शन मान के चलो आपका शॉप है, अब वाई आपके पास आया और ये वाई ने क्या किया, कस्टमर ने क्या किया, कोई बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लोन ले लिया, कोई और कंपनी से लोन ले लिया, एक्स से नहीं लिया। देखो सिटी कलेक्शन से उसने लोन नहीं लिया या सेलर से उसने लोन नहीं लिया, इसने कहीं और से लोन लिया, तो फिर अब वो सीरियल नंबर 27 में फंस जाएगा, मतलब यहां इंटरेस्ट का अमाउंट एग्जेम्प्ट माना जाएगा, एग्जेम्प्ट माना जाएगा। तो देखो वहां पे लिखा X sells a mobile phone to Y, the cost of mobile phone is 40,000, Y the, uh, sell, Y has option to avail the loan of interest at the rate of 2.5% per month for purchasing the mobile phone from ABC Limited, मतलब थर्ड पार्टी से लोन लिया है, सेलर से लोन नहीं लिया। देखो आप सेलर को सिर्फ 40,000 पे करेंगे, लोन लेंगे आप ABC Limited से। The terms of the loan of ABC allows the Y for the period of 4 months and repay the loan and an additional penal interest is 1.25% for delay. यहां भी एडिशनल पीनल इंटरेस्ट है, बट यहां ये एंट्री नंबर 27 में फंस जाएगा। अगर आप थर्ड पार्टी से लोन ले रहे हो, इसका मतलब क्या हुआ देखो, अगर आप थर्ड पार्टी से लोन ले रहे हो तो फिर आपकी सीरियल नंबर एंट्री नंबर 27, ये जो सीरियल नंबर 27 है आपका फॉर बाय नोटिफिकेशन 12/2017, सीरियल नंबर 27 ऑफ 12/2017, ये जो एग्जेम्पशन नोटिफिकेशन है ये आपको एप्लीकेबल रहे। This is applicable if you take the loan from another bank और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। तो देखो वहां पे लिखा, the additional penal interest is charged for the transaction between Y and ABC Limited and the same is getting covered under serial number 27 of notification 12/17. Accordingly, in this case, the penal interest is charged thereon. The transaction between Y and ABC would not be subject to GST और इसके ऊपर कोई GST नहीं लगे। और यहां पे लिखा है the value of supply of mobile phone XY would be 40,000 for the purpose of levy of, तो जो सप्लाई का वैल्यू रहेगा वो इस केस में 40,000। कहने का मतलब ये कि अगर आप सेलर से ही लोन ले रहे हो, जिसने आपको, अ, गुड्स बेचे उसी से आप लोन ले रहे हो, और उसको अगर आप पीनल इंटरेस्ट दे रहे हो तो फिर वो Value of Supply में इंक्लूड होगा 15(2D में, 15(2D में। और अगर आप किसी और इंस्टीट्यूशन से लोन ले रहे हो तो फिर वो 27, सीरियल नंबर 27 में एग्जेम्प्ट हो जाएगा ऑफ एग्जेम्पशन नोटिफिकेशन 12/7। ओके।